तो स्टूडेंट्स, मैं काफ़ी दिनों से आपको त्रैमासिक परीक्षा की तैयारी करवा रहा हूँ। यहाँ पर सभी जो आपके पूछे जाने हैं क्वेश्चन, यानी कि जो आपका सिलेबस है उसी के अकॉर्डिंग मैं क्वेश्चन बताता हूँ। आपका फिजिक्स का पेपर इतना अच्छा गया, मैंने कई सारे जो क्वेश्चन बताए थे वही के वही आपको देखने को मिले हैं, आप मिला सकते हैं पिछले वीडियो से और आप आज का पेपर आपका है ना। तो आपका हिंदी का पेपर है, उसके लिए जो भी क्वेश्चन बताऊँ आपको फेक पेपर के चक्कर में नहीं पढ़ना है, नहीं तो फेल हो जाओगे। यहाँ पर देख सकते हैं कि काव्य खंड के आपके जो जो क्वेश्चन बनेंगे पूरे इस वीडियो में कंप्लीट करवा दूंगा, इन्हीं को तैयार करके आप पेपर देने जाना, आप अच्छा स्कोर करेंगे, मैं ऐसी आशा करता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे काव्य खंड से आपके जो जो ऑब्जेक्टिव रहेंगे, जो जो क्वेश्चन रहेंगे वो सभी बता दूंगा, तो वही कंप्लीट करके जाना है, बाहर से ज़्यादा कुछ नहीं पढ़ना, क्योंकि सिलेबस के अकॉर्डिंग बताता हूँ, सिलेबस से बाहर आता ही नहीं पेपर, यहाँ पर वही आएगा। यहाँ पे देख सकते हैं तो कबीर ने ईश्वर के कितने रूप माने हैं, तो कबीर ने ईश्वर के यहाँ पे कितने आ एक एक रूप माना है, कबीर ने ईश्वर का एक माना है कि एक है ईश्वर निराकार है, है ना। एक आंसर रहेगा आपका आ नंबर का ऑप्शन। इसी प्रकार से आपको सभी पढ़ लेना है, लेकिन मैं आपको इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बता रहा हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं मीरा ने श्री कृष्ण को किस रूप में स्वीकार किया है, यहाँ पे मीरा ने श्री कृष्ण को पति के रूप में स्वीकार किया है, बी नंबर का ऑप्शन रहेगा आपका। ये बल्कि ये आपके जो बाकी हैं वो देख तो लेंगे, लेकिन आपको इंपॉर्टेंट पर ज़्यादा खास तौर पर ध्यान देना है। यहाँ पर देखेंगे, देख पा रहे होंगे बाड़ी का डिटेक्टर किसे कहा जाता है, वाणी का डिटेक्टर कबीर को कहा जाता है, याद रखेंगे। यहाँ पे किसी भी रूप में से पूछा जा सकता है। घर की याद कविता खालिस्तान ऋतु में लिखी गई है, तो घर की याद जो कविता है वर्षा ऋतु में लिखी गई है। यहाँ पे भवानी पर, भवानी प्रसाद मिश्र जो कवि हैं उनकी ये कविता है घर की याद, है ना, याद रखेंगे वर्षा ऋतु। छठवें क्वेश्चन का आंसर यहाँ पे दिख भी रहा होगा आपको वर्षा ऋतु, है ना। तो इस प्रकार से आपको इनमें से काफी दुष्यंत कुमार वाला है ना, दुष्यंत कुमार के अनुसार खालिस्तान में धूप लगती है, है ना, भ्रष्टाचार का अदड़ा और दरखत दरख्तों के साय में, है ना, दरख्तों के साय में इसका आंसर हो जाएगा दसवें वाले का, दरख्तों के साय में। हाँ, इसके बाद देख सकते हैं आप आओ मिलकर बचाएं, ये आपकी यहाँ पे सही जोड़ियाँ दी गई हैं और यहाँ पे ये सारी सही जोड़ियाँ आपको दिख रही हैं, सभी के आंसर भी आपको दिख रहे होंगे, ये सभी पढ़ के जाना है, इनमें से एक भी नहीं छोड़ना, है ना। आपका एक वाक्य शब्द में उत्तर यहाँ पे कौन कौन से देख लेना है आपको। मानव शरीर का निर्माण किन पंचतत्वों से हुआ है, उन पंचतत्वों के, है ना, अग्नि, अग्नि, जल, आकाश, मिट्टी, हवा, तो ये आपको याद रखना है। पंचतत्व होते हैं आपका, मिट्टी हो गया, हवा हो गया, पवन, जल, समीरा, है ना, इस प्रकार से कुछ है, तो वो आप याद रख लेंगे। मानव शरीर का निर्माण पांच तत्वों के मिलकर हुआ है। कभी भवानी प्रसाद मिश्र की माता बहुत पढ़ी लिखी थी, तो बिल्कुल असत्य हो जाएगा, है ना, असत्य हो जाएगा ये, क्योंकि उनकी माता पढ़ी लिखी नहीं थी, है ना। तो देख लीजिए तीसरे नंबर का असत्य रहेगा। कबीर की दृष्टि में ईश्वर एक हैं, इसके समर्थन में उन्होंने क्या तर्क दिए हैं, ये चैप्टर आपका आना है, इससे क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ, ये वाला क्वेश्चन जरूर से कंप्लीट कर लेना। यहाँ पर देख सकते हैं अगला क्वेश्चन है इससे, मायके आई बहन के लिए कवि ने घर को परिताप का घर क्यों कहा है, मायके आई बहन के लिए कवि ने घर को परिताप का घर क्यों कहा है, तो ये रहेगा आपका इसका आंसर, ये कंप्लीट कर लेंगे। इसके बाद देखिए आपके जो क्वेश्चन है यहाँ पे, भक्ति काल को हिंदी साहित्य का स्वर्णयुग क्यों कहा जाता है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन बनता है, ये हर बार पूछा जाता है और जरूर से तैयार कर लेना है। भक्ति काल को हिंदी हिंदी साहित्य का स्वर्णयुग क्यों कहा जाता है, कंप्लीट कर लेंगे। इसके बाद देख सकते हैं यहाँ पे सगुण भक्ति धारा की कोई दो विशेषता बताते हुए कवियों के नाम लिखिए। तो सगुण भक्ति धारा की जरूर से दो विशेषताएं सीख लें, दो विशेषताएं सीखनी है और यहाँ पर कवियों के नाम लिख लें। कौन कौन से कवि इसके प्रमुख हैं इस सगुण भक्ति धारा के? गोस्वामी तुलसीदास हो गए, सूरदास जी हो गए, इन दो के नाम आप याद रखिए, है ना। तो यहाँ पर रीतिकाल की विशेषताएं भी आप देख लेंगे। इसके बाद हम देख सकते हैं आप नीचे यहाँ पर कबीर और मीराबाई का जो है काव्य परिचय, कबीर और मीराबाई का यहाँ पर आपको बताया गया है, देख सकते हैं। देखिए कबीर और मीराबाई का तीन अंक के रूप में पूछा जा सकता है। आपको इनकी दो रचनाएं याद करनी है, भावपक्ष, कलापक्ष और साहित्य में स्थान। तो साहित्य में स्थान जरूर से याद रखें क्योंकि पैटर्न चेंज करके आ सकता है कि कबीर की दो रचनाएं लिखिए या फिर साहित्य में स्थान बताइए इनका, है ना। तो ऐसे आपको याद रखना है, कबीर और मीराबाई का दोनों का कंप्लीट कर लेना है ना। भवानी प्रसाद मिश्र का भी देख लेंगे क्योंकि उनका भी इंपॉर्टेंट है, चैप्टर आना है उनका, है ना। तो ये रहेगा कबीर जी का पूरा कवि परिचय यहाँ पे दिया गया है, है ना। मैंने पहले भी वीडियोस अपलोड किए हैं जिसमें आपको लिखावट में सरल भाषा में बताया गया है, वो जाकर के देख ले, देख लीजिए, आपको आसान पड़ेगा, है ना। तो ये तो यहाँ पे इसकी भाषा दी गई है पूरा, मीराबाई का यहाँ से रहेगा, नीचे से देख लेंगे मीराबाई का कवि परिचय यहाँ से देख लेंगे, ये पूरा कंप्लीट रहेगा मीराबाई का। यहाँ से देख सकते हैं जीवन परिचय उनका दिया गया है। आपको साहित्य में स्थान उनकी उनकी जो भाषा शैली होती है, जो भावपक्ष कलापक्ष होता है वो याद रखना है, रचनाएं याद रखनी है, साहित्य में स्थान, बस इतना याद रखना है, ये तीन चीज़ें बस आपका, आपको तीन अंक पूरे आपके मिलेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं। आगे हम देखेंगे त्रिलोचन अक्कमहोदी, ये आपको ये सब नहीं देखना है। अब आपको मैं व्याख्या बता देता हूँ आपको कौन सी कर लेनी है, है ना। तो आपको पद्यांश दिया जाता है, उसको आपको पढ़ करके उसकी व्याख्या करनी होती है। तो हम तो एक एक करी जाना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हम तो एक एक करी जाना, दो ही कहें तनही को कौन दो गज, इस प्रकार से आपको ये पढ़ करके इसकी व्याख्या करनी है। तो आपको सबसे पहले क्या पता होना चाहिए व्याख्या के लिए, इसका विशेष भी आप साथ में लिखें तो आपको अंक काटने के कोई चांस नहीं रह जाती, अंक एक भी नहीं काट सकता टीचर यदि आप विशेष साथ में लिख रहे हैं तो। हम तो एक एक करी जाना, अब बस आप सही लिख रहे हैं तो बात है ना। तो प्रस्तुत पद्यांश जो है कहाँ से लिखा गया, आरोह भाग एक में संकलित पदों के से अवतरित किया गया है। इसके रचयिता निर्गुण परंपरा के सर्वश्रेष्ठ कवि महात्मा कबीरदास हैं, है ना। निर्गुण परंपरा, निर्गुण भक्ति धारा के कवि हैं जो कबीरदास जी, इन्होंने ये लिखा है हम तो एक एक करी जाना। फिर इसका हम प्रसंग लिखेंगे और व्याख्या इसकी कर देंगे इसके अकॉर्डिंग जो कि इसमें दिया गया है। देख लेंगे पूरा आंसर आपके सामने यहाँ पे दिया गया है। इसके बाद आपको जो अगला पैसेज, अगला पैसेज टाइप मतलब मैं एक्सट्रैक्ट बता रहा हूँ, ये इंग्लिश बोल गया, लेकिन आपको पद्यांश जो अगला करना है, हे भूख मत मचल प्यास तड़प मत, ये रहेगा आपका अगला। इस प्रकार से पद्यांश आपको इसे पढ़ लेना है। इसके बाद आपको कुछ यहाँ पे इसका किस प्रकार से पूरा करना है, संदर्भ प्रसंग सहित इसकी व्याख्या करनी है, विशेषताएं भी लिखें। विशेषताएं क्या कहलाता है विशेष, तो आप अगर ये पॉइंट जोड़ देते हैं और इसकी विशेषताएं इसके अकॉर्डिंग लिखते हैं सही, तो आपका एक भी अंक नहीं कटेगा, आपको पूरे में से पूरे अंक मिलेंगे, ये कंप्लीट रहेगा आपका चार अंक में, है ना। इसके बाद देख लेते हैं यहाँ पे, यहाँ से आपका काव्यबोध स्टार्ट होता है। काव्यबोध में जो आपको करना है, महाकाव्य में सर्गों की संख्या कितनी होती है, महाकाव्य में कम से कम आठ सर्ग तो होने ही चाहिए, आठ से कम है तो वो महाकाव्य नहीं, क्योंकि महाकाव्य में सर्गों की संख्या आठ होती है, आठ आप याद रखेंगे महाकाव्य में सर्गों की संख्या। सुनने से याद होता है, सुनते रहिए बस, आपको याद होते जाएंगे, है ना। सभी रसों के स्थायी भाव याद रखेंगे। मैंने पूरी व्याकरण कंप्लीट करवा रखी है, विथ आंसर वीडियो अपलोडेड है, जा करके देख लीजिए। अभी थोड़ी देर में फिर से वीडियो डाल दूंगा तो आप वो भी जा करके देख लेंगे, है ना, क्योंकि आपको पूरे आंसर के साथ उसमें बताए हैं तो वो जा करके देख लेंगे। पूरी व्याकरण बताई है जो जो आपके आने हैं, है ना। तो इस प्रकार से आपके प्रबंध काव्य के भेद हैं, तो यहाँ पर दिए गए हैं ऑप्शन। इसके बाद बारहवें नंबर का क्वेश्चन मैं आपको बता, इसका आंसर बता दूँ, हाँ ये रहेगा खंडकाव्य, महाकाव्य, आख्यान, गीति, ये रहेगा प्रबंध काव्य के भेद, है ना। तो इस प्रकार से आपको सभी बताते जा रहा हूँ, इन्हें एक भी नहीं छोड़ना है, सभी कंप्लीट करना है। यहाँ पर रहेगा आपका खाली स्थान, जिस काव्य में विशेष अर्थ का बोध हो वहाँ कौन सी शब्द शक्ति होती है, विशेष अर्थ का बोध हो रहा है, लक्षणा या व्यंजना। तीसरे नंबर के क्वेश्चन का आंसर व्यंजना, आंसर व्यंजना रहेगा आपका, है ना, जहां पर विशेष अर्थ का बोध। सभी में ये आपको कंप्लीट करवा चुका हूं, पिछले वीडियो में मैंने व्याकरण कंप्लीट करवाई थी तो उसमें मैं आपको ये कंप्लीट करवा चुका हूं। व्याकरण में जो जो आपका पूछा जाना है, आपका अलंकार पूछा जाना है, जो अलंकार आना है वही बताए हैं, बाहर से कुछ नहीं बताया है, तो जा करके जरूर से देख लेंगे। यहाँ पर देख सकते हैं, ये बता दिया मैंने इससे, है ना। इसके बाद देखेंगे हम यहाँ पे व्यंजना शब्द शक्ति किसे कहते हैं, इसकी परिभाषा पूछी गई है आपको। वैसे तो हमने देख ही लिया, लेकिन यहाँ पर व्यंजन की परिभाषा देखेंगे। यहाँ पर दी गई है आपको, शब्द के जिस व्यापार से मुख्य और लक्ष्य अर्थ से भिन्न अर्थ की प्राप्ति होती है, प्रतीति होती है, है ना, तो वहाँ पर व्यंजना शब्द शक्ति होती है। व्यंजना शब्द शक्ति याद रखेंगे, लक्षण शब्द शक्ति याद रखेंगे, अभिधा शब्द शक्ति याद रखेंगे, है ना। हास्य रस की परिभाषा उदाहरण सहित याद कर लेना है, हास्य रस की परिभाषा उदाहरण सहित बिल्कुल रट डालना है, याद करके रखेंगे। जहाँ रस होता है वहाँ गुण होते हैं, याद रखेंगे, जहाँ रस होता है वहाँ गुण होते हैं। दसवें का सत्य रहेगा, सत्य रहेगा, है ना, आंसर सत्य रहेगा। इसके बाद देख सकते हैं दो नंबर में क्वेश्चन पूछा जाता है, महाकाव्य और खंडकाव्य में अंतर लिखिए। तो महाकाव्य और खंडकाव्य में अंतर लिखेंगे, कैसे अंतर याद कर लें, महाकाव्य का आकार बड़ा होता है और खंडकाव्य का आकार छोटा होता है। महाकाव्य में किसी महा महानायक के संपूर्ण जीवन का चित्रण रहता है, खंडकाव्य में किसी नायक के जीवन की किसी आंशिक घटना का चित्रण रहता है। महाकाव्य में सर्गों की संख्या कम से कम आठ होती है, खंडकाव्य में सर्गों की संख्या अपेक्षाकृत कम होती है। इस प्रकार से लिख देंगे और एक एक उदाहरण लिख देंगे आप। महाकाव्य का उदाहरण क्या रहेगा, रामचरितमानस हुआ, कामायनी हुआ, पद्मावत हो गया, है ना। तो ये उदाहरण लिख दिए। खंडकाव्य के रहेंगे हमारा पंचवटी हो जाएगा, कुरुक्षेत्र हो जाएगा, सुदामा चरित्र हो जाएगा, ये आपके खंडकाव्य के उदाहरण। तो इन्हें कंप्लीट कर लेंगे, है ना। शब्दालंकार का एक उदाहरण लिखिए। शब्दालंकार आपके इस, इसमें है, लेकिन आपके जो जो अलंकार आने हैं वही मैं आपको बताता हूँ। वक्रोक्ति इस बार पूछा जाना है ना, तो वक्रोक्ति की परिभाषा आप याद रखेंगे। वक्रोक्ति अलंकार होता क्या है, देखिए मैं बता देता हूँ। यहाँ पे जिस शब्द उदाहरण सहित याद करना है, यहाँ पे उदाहरण नहीं दिया गया है, लेकिन मैं पिछले वीडियो में बता बता रहा हूँ ना कि आपके जो व्याकरण है कंप्लीट करवाइए उसमें बताया है। यहाँ पर देख सकते हैं, जिस शब्द से कहने वाले व्यक्ति के कथन का अर्थात ग्रहण कर, कर सुनने वाले व्यक्ति अन्य की चमत्कार पूर्ण पूर्ण अर्थ लगाए और उसका उत्तर दे, तब उसे वक्रोक्ति अलंकार कहती हैं। यहाँ पे थोड़ी डिफिकल्ट है, मैंने बहुत ही सरल परिभाषा उस पर बताई है, याद रखेंगे। इसका उदाहरण यहाँ पे दिया गया, मैं सुकुमारी नाथ बन जोगु कह अंगद सल्लज जगमाही, रावण तो ही समान कोई को नाही, है ना। तो यहाँ पर मैं सुकुमारी नाथ बन जोगु इतना याद रख सकते हैं आप वक्रोक्ति अलंकार के उदाहरण के लिए, है ना। दोहा छंद की परिभाषा, दोहा छंद कंप्लीट करेंगे। दोहा अर्धसममात्रक छंद है, इसके पहले और तीसरे चरण में तेरह तेरह मात्राएं होती हैं और दूसरा और चौथा चरण होता है उसमें ग्यारह ग्यारह मात्रा होती हैं। दोहा इसमें कुल चौबीस मात्राएं, यहाँ पे देखेंगे इसको। दोहा आप कोई भी रामचरितमानस का कोई भी दोहा लिख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ कबीर के दोहे जो भी हैं यहाँ पर लिख सकते हैं, रहीम के रहीम के दोहे भी इसमें यूज कर सकते हैं। तो यू उदाहरण के लिए आप कहीं भी ले सकते हैं क्योंकि वो होता है दोहा, है ना। शब्द शक्ति से क्या तात्पर्य है, यहाँ पर देख पा रहे होंगे शब्द शक्ति क्या है, आ, क्या है, किसी एक शब्द शक्ति का उदाहरण दीजिए। शब्द शक्ति तीन प्रकार की होती है, आपको भी मैंने अभी बताया कि व्यंजना होती है आपकी, लक्षणा होती है और यहाँ पे अभिधा होती है। इन तीनों को याद रखना है, मैंने पिछले वीडियो में सभी कंप्लीट करवा दिया है। यहाँ से आपका गद्यखंड स्टार्ट होता है, तो इसके आगे के क्वेश्चन जो है हम अगले वीडियो में कंप्लीट करेंगे। गद्यखंड के मैं सभी क्वेश्चन बता दूंगा और व्याकरण की वीडियो जल्दी से जा करके देख लीजिए। मैं अभी फिर से आपको एक बार क्वेश्चन बताने वाला हूँ, तो वो भी कंप्लीट करेंगे, है ना। तो इसी प्रकार से आपके पूछे जाते हैं। आपको यहाँ पे कुछ ये पेपर वेपर डाल रहे हैं, इसमें चक्कर में नहीं पड़ना है, यहाँ पे यही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ना है, यही आपके आते हैं, सिलेबस बेस्ड बता रहा हूँ। Thanks for watching, मिलते हैं अगले वीडियो में।